Hello friend, welcome back to my YouTube channel Kunwar mobile technical. Friend, आज हमारे पास है J7 Duo, J720 model है इसका, और इसमें लगा है FRP यानी गूगल अकाउंट। आप देख सकते हैं वेरीफाइंग योर अकाउंट, यहाँ पे हमें अकाउंट नहीं पता है और हम इसको बाईपास करेंगे विदाउट PC। आपका ये Android 8 है बट 8, 9, 10 ये तीनों पे ये ट्रिक वर्क करेगा। ये आप देख सकते हैं हम फर्स्ट पेज पे हैं। अब हमें ये बटन, होम बटन तीन बार लगातार प्रेस करना है, तो हम प्रेस कर लेते हैं 1 2 3, ठीक है। और थोड़ा सा रुकना है, अभी हमारा टॉक बैक का पेज ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं टॉक बैक ट्यूटोरियल ये हमारा ओपन हो गया है। अब हमें यहाँ पे यल प्रेस करना है, इस तरह से यल प्रेस किया मैंने और आप देख सकते हैं एक पेज ओपन हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टॉक बैक सेटिंग, हमें इस पर क्लिक करना है और वो भी दो बार क्लिक करना है इस पर डबल टैप करके 1 2 डबल टैप करेंगे और उसके बाद हमें दो डबल फिंगर से इसको स्क्रॉल करके, एक फिंगर से नहीं कर, काम करेगा, दो फिंगर से स्क्रॉल करके ऊपर जाएंगे आप। और यहाँ देख सकते हैं हेल्प एंड फीडबैक, इसे हमें डबल क्लिक करके ओपन कर लेना है। अब आप यहाँ देख सकते हैं हेल्प के पेज पे हैं हम। यहाँ आप फर्स्ट देख सकते हैं कंट्रोल योर एंड्रॉयड, ऊपर वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। सर्च लिस्ट है बट हमें ऊपर वाले पे क्लिक कर लोगे फिर भी हमारा काम हो जाएगा। इस पे क्लिक करेंगे और हमारा आप देख सकते हैं एक यूट्यूब का सिंबल है, हमें इस पे क्लिक करना है। और फिर हमें थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, शेयर पे और फिर थ्री डॉट पे। और जैसे ही हम इस पे क्लिक करेंगे हमारा यूट्यूब ओपन होके क्रोम ब्राउज़र में एंटर कर जाएंगे। हम क्रोम ब्राउज़र को सेटअप कर लेना है और सेटअप करने के बाद आप देख सकते हैं हमारा क्रोम ब्राउज़र ओपन हो गया है और हमें सर्च बॉक्स में लिखना है। यहाँ आप देख सकते हैं, एक सेकंड, यहाँ पे सर्च बॉक्स में हमें लिखना है V N ROM dot net slash bypass, ठीक है। ये आप देख सकते हैं सर्च लिस्ट में हमारा नीचे आ गया है V N ROM dot net slash bypass. हमें इस पर क्लिक कर लेना है और क्लिक करके हमें फर्स्ट लिंक पे फिर से क्लिक करना है। फर्स्ट लिंक पे क्लिक कर, क्लिक करने के बाद हम आ जाएंगे वी एन रोम के ऑफिशियल वेबसाइट पे, आप देख सकते हो। और हमें यहाँ पे एक सिर्फ एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है फ्रेंड, मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं F R P V N ROM dot A P K, ये एप्लीकेशन हमें डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। और जैसे ही आप क्लिक करोगे ये एडवर्टाइज आ जाएगा, इसको बैक करके फिर दोबारा से फिर से क्लिक करेंगे इस पर और आप देख सकते हैं हमारा डाउनलोड का परमिशन आ गया है। यहाँ पे हमें कंटिन्यू करना है, कंटिन्यू के पे यहाँ परमिशन अलाउ देना है और यहाँ पे देख सकते हैं आप डाउनलोड, यहाँ हमें क्लिक करना है और हमारा डाउनलोड का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। आप देख सकते हैं हमें डाउनलोड में आ जाना है और आप देखिए ये अट्ठाईस एम बी का नियर होगा या शायद उससे भी कम, ये हमारा डाउनलोड हो जाएगा।
और ये हमारा डाउनलोडिंग हंड्रेड परसेंट और आप देख सकते हैं हमारा डाउनलोड कंप्लीट हो गया है। अब हमें इसको सिंपली क्लिक करना है इस पर और सेटिंग पे क्लिक करेंगे और यहाँ परमिशन अलाउ करेंगे और फिर से एप्लीकेशन, इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे। बैक आएंगे अब इसके बाद ये आप नेक्स्ट करेंगे और इंस्टॉल हो जाएगा, इंस्टॉल। ठीक है, ये हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल, इंस्टॉलिंग का प्रोसेस स्टार्ट है। और अब हमें ओपन नहीं करना है, सिंपली डन पे क्लिक करना है, ओपन नहीं करना है, बैक आना है और फिर स्क्रॉल करके यहाँ सेटिंग का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके हम अपने डिवाइस के सेटिंग में एंटर कर जाएंगे। और यहाँ पे आपको आना है बायोमेट्रिक्स एंड सिक्योरिटी में क्लिक करेंगे और यहाँ पे फिर से स्क्रॉल करके नीचे आएंगे अदर सिक्योरिटी सेटिंग, इस पर क्लिक करके और हमें डिवाइस एडमिन ऐप्स पे क्लिक करना है और फाइंड माई डिवाइस को डीएक्टिवेट करना है। ठीक है, इसको हम डीएक्टिवेट कर लेंगे। फिर बैक आएंगे, बैक आएंगे और फिर से बैक, और यहाँ एप्लीकेशन आप देख रहे हैं, एप्लीकेशन पे हमें क्लिक कर लेना है और थ्री डॉट है ऊपर, थ्री डॉट पे क्लिक करके शो सिस्टम कर लेंगे। और यहाँ पे दो एप्लीकेशन है फ्रेंड जिसे हमें डिसेब, डिसेबल करना है। तो पहला है गूगल अकाउंट मैनेजर या गूगल करके होगा, उसे हमें डिसेबल करना है। ये आप देख सकते हैं फर्स्ट ये रहा गूगल। ठीक है, अगर आप में गूगल है या गूगल अकाउंट मैनेजर है तो दोनों को आप डिसेबल करेंगे, बैक आएंगे और फिर गूगल प्ले सर्विसेज इस ऐप को, इन दोनों एप्लीकेशंस को हमें डिसेबल करना है। फिर बैक आएंगे, बस यहाँ पे दो एप्लीकेशन ही था। और फिर बैक आएंगे और बैक आने के बाद आप देख सकते हैं क्लाउड एंड अकाउंट्स, इस पर क्लिक करेंगे और फिर अकाउंट पे क्लिक करेंगे और ऐड अकाउंट पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं गूगल, गूगल पे हमें क्लिक कर लेना है। और गूगल पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं हमें यहाँ पे अपना कोई भी एक ईमेल आईडी एंटर करना है। ठीक है फ्रेंड, कोई सा भी एक ईमेल आईडी जिसका आपको आईडी और पासवर्ड पता है आपको यहाँ पे फिल करना है और नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है। तो मैं अपना ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ। तो थोड़ा प्राइवेसी है तो थोड़ा मैं कैमरे को छिपाऊंगा और मैं यहाँ पे अपना आईडी फिल कर रहा हूँ फ्रेंड, आपको भी अपना आईडी फिल करके नेक्स्ट करना है। ठीक है, और फिर पासवर्ड डालना है। पासवर्ड डालने के बाद भी नेक्स्ट, ये मैंने अपना आईडी डाल के नेक्स्ट कर दिया है। अब यहाँ पे मैं अपना पासवर्ड डाल रहा हूँ।
और ये मेरा पासवर्ड हो गया है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे हम। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ I agree करेंगे और आपको अभी मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर हमारा लॉगिन कंप्लीट हो गया है। ठीक, अब यहाँ पे बैक आएंगे, बैक आएंगे और बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी में हमें फिर से क्लिक करना रहेगा। यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर अदर सिक्योरिटी में और डिवाइड, डिवाइस एडमिन ऐप्स में आके इसे एक्टिवेट कर देंगे। ठीक है, जो हमने अभी डीएक्टिवेट किया था उसको एक्टिवेट किया। अब एप्लीकेशन में आके उन दोनों ऐप्स को हमें इनेबल करना है, मतलब डिसेबल करना है। डिसेबल किया था मैंने, अब इनेबल करना है, डिसेबल में आना है और दोनों एप्लीकेशन को हमें इनेबल कर देना है। इसको भी इनेबल करेंगे, फिर बैक आएंगे और फिर गूगल प्ले सर्विसेज को भी इनेबल कर देंगे। इन दोनों एप्लीकेशंस को इनेबल करने के बाद मैं आपको बता दूं कि इसको बैक आना है या आप यहाँ से रिस्टार्ट कर सकते हैं। सबसे आसान तरीका आप रिस्टार्ट कर दें। तो मैं अपना डिवाइस रिस्टार्ट कर रहा हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे रिस्टार्ट है, रिस्टार्ट किया मैंने। और रिस्टार्ट होने के बाद थोड़ा सा टाइम लगेगा फ्रेंड ऑन होने में। तब तक आपने मेरा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल वाला आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और वीडियो आपके लिए ज़रा भी हेल्पफुल रहे तो इस वीडियो को भी लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। आपका डिवाइस 100% सक्सेसफुल बाईपास होगा फ्रेंड। आप Android 8, 9, 10 इन तीनों पे ये वर्क, ये ट्रिक आप, आपका वर्क करेगा। यहाँ आप देख सकते हैं हमारा डिवाइस ऑन है और हम एरो पे क्लिक करेंगे और आपका वाईफाई कनेक्ट होना चाहिए, अभी भी डिस्कनेक्ट नहीं करना है। और यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन सब ओके करके हमें नेक्स्ट करना रहेगा। और आप देख सकते हैं checking for updates, just a second, और हमारा अकाउंट एडेड हो गया है दोस्तों। अब हमने हमें नेक्स्ट कर दिया, जस्ट ए सेकेंड, यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेगा और यहाँ भी नेक्स्ट कर दें। और फिर यहाँ पे नो थैंक यू और स्किप एनीवे और एक्सेप्ट कर लेंगे। कांट रिस्टोर अपडेटिंग। तो अब हमें फिर से एक बार क्या करना है, पूरा कंप्लीट हो जाएगा आगे तक, तो हमें फिर से इसके सेटिंग में जाके फैक्ट्री डाटा रीसेट करना रहेगा ताकि फ़ोन एकदम फ्रेश हो जाए फिर से। और आप देख सकते हैं यहाँ पे हम स्किप कर लेंगे और फिनिश, ऑल डन।
अब यहाँ हम सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे और एक सेकेंड, ये कंटिन्यू अगर हो गया तो स्किप, यहाँ इंस्टॉल ही रहे। फ्रेंड, हमें इसके सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जनरल मैनेजमेंट और फिर रीसेट, फैक्ट्री डाटा रीसेट। अब यहाँ पे हमें रीसेट कर लेना है, डिलीट ऑल। अब इसके आगे जब रिस्टार्ट होके ऑन होगा फ्रेंड, तो ये बिल्कुल फ्रेश तरीके से आप बिल्कुल ईजिली नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएंगे और हमारा सेटअप कंप्लीट हो जाएगा। फ़िलहाल अगर आपको कोई दिक्कत है तो मैं अभी आगे तक बता देता हूँ। अगर आप यहाँ से आगे जानते हैं तो आप वीडियो को एग्ज़िट कर सकते हैं। यहाँ पे ऑन होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड किया हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे इरेजिंग हो रहा है, यानी सारा डाटा मेरा डिलीट, जो भी मैंने एप्लीकेशन वगैरह इंस्टॉल किए थे इसमें। और अब आप देख सकते हैं स्टार्टिंग एंड्रॉयड, और अब आप देख सकते हैं हमें स्टार्ट पे क्लिक करना है। ये आप देख सकते हैं जब हमारा ये एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन आ जाता है तो इससे पता चलता है कि डिवाइस में एफ आर पी लॉक नहीं है। मैं सिंपली अब नेक्स्ट नेक्स्ट सेटअप अपना कर लेना है, नेक्स्ट और एग्री करके यहाँ भी next, next, no thank you, skip anyway, more, accept, skip, यहाँ फिनिश दे देंगे और हमारा सेट कंप्लीट बाईपास ओके। ठीक है फ्रेंड, तो वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल रहा हो फ्रेंड तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलना। तो आप देख सकते हैं इसका मॉडल भी जे सात सौ बीस J seven duo, software version आप देख सकते हैं एंड्रॉयड वर्जन 8 पे ये रन कर रहा है। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।